फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel में। आज हम Jio phone F220B के टोटली कीपैड्स के जो वेज रहते हैं, लाइंस रहते हैं, उसके बारे में हम जानकारी लेंगे। तो बने रहिए हमारे वीडियो में आखिरी तक, ताकि आपको कीपैड में F220 जो Jio phone है उसके बारे में कभी दिक्कत ना आए। ये पूरा टोटली आपको मैं समझाऊंगा स्केच के साथ, आप ठीक तरीके से समझ पाएंगे। तो पहले हम लेंगे पॉजिटिव ट्रैक, जो बटन के जो सेंटर में रहता है वो पॉजिटिव ट्रैक होता है। तो वो पॉजिटिव ट्रैक की शुरुआत हम करते हैं। तो ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है, तो ये लाइन कहाँ तक जाती है मैं आपको स्केच करके बता रहा हूँ। तो ठीक तरीके से देखिए ये कहाँ कहाँ अटैच होती है, आपको एक बार देख लेंगे तो आपको एक फिक्स टोटली समझ आ जाएगा। बाद में आपको किसी प्रकार की लाइन चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जैसे कि आप देख सकते हैं ये जो वाला ट्रैक है, ये ट्रैक कहाँ कहाँ तक जाता है मैं आपको बताऊंगा। अभी हम कॉल बटन का पॉजिटिव सिरा लेंगे। पॉजिटिव सिरा ये एरो बटन की तरफ जाता है, वही जो सिरा है वो नीचे वाले एरो बटन पे जाता है और एरो बटन से होते हुए वो स्टार बटन पर जाएगा। जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर इस तरीके से स्टार बटन से होते हुए वो 9 नंबर के पॉजिटिव सिरे में जाएगा। 9 नंबर का जो बटन होता है उसके पॉजिटिव सिरे में जाकर अटैच होगा। अभी हम 1 नंबर बटन का पॉजिटिव सिरा लेंगे। ये 1 नंबर बटन है, 1 नंबर का बटन यहाँ नीचे 0 बटन पर जाएगा और यही सिरा आपको 8 नंबर के पॉजिटिव सिरे पे भी मिलेगा। इस तरीके से वो ऊपर की ओर भी जाएगा। मैं आपको दिखाता हूँ।
2 नंबर वाले बटन पर। यहाँ से हम 1 नंबर से डायरेक्ट 2 नंबर भी अटैच कर सकते हैं, उसका कोई दिक्कत नहीं। मगर मैं आपको ठीक तरीके से समझा रहा हूँ ताकि आपके एक बार दिमाग में बढ़ जाए कि पूरे किस तरह से होता है। तो आपको बाद में कौन सा चेक करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, डायरेक्टली हम उस बटन को अटैच कर सकते हैं। अब हम अप एरो पॉजिटिव बटन लेंगे। अप एरो सेंटर बटन में भी जाएगा, सेंटर पॉजिटिव बटन में भी जाएगा, जिसे कि हम ओके करते हैं। और वो इस तरीके से नीचे भी लेफ्ट एरो में भी अटैच होता है पॉजिटिव। डायरेक्ट अगर नहीं चल रहा है कौन सा बटन तो हम अप एरो से लेफ्ट एरो में भी अटैच कर सकते हैं, सेंटर से भी लेफ्ट एरो में भी अटैच कर सकते हैं, जंप दे सकते हैं जंपर वायर की सहायता से। और यहाँ पर हम वही बटन को पॉजिटिव में हम 6 नंबर बटन पर अटैच कर सकते हैं, 5 नंबर बटन पर अटैच कर सकते हैं। और ये जो होता है ये पावर बटन होता है। पावर बटन मैं आपको मदरबोर्ड में दिखाता हूँ जो कहाँ पर अटैच होगा। ये जो डॉट दिख रहे हैं आपको, नीचे से 3 नंबर वाला जो डॉट होता है उस पर डायरेक्ट जंप देने से पावर बटन चालू होगा, अगर आपको ट्रैक नहीं मिल रही है तो। अभी पूरे पॉजिटिव लाइंस हो गए हैं। तो अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए। अभी हम देखेंगे निगेटिव लाइंस, ये निगेटिव लाइंस कहाँ कहाँ जाती है हम आपको बताएंगे। इस तरीके से अप बटन के निगेटिव लाइन में जाती है। यहाँ से भी हम अगर दो ख़राब हो सकते हैं तो वो उसको हम जंप दे सकते हैं एक बटन से एक बटन तक। ये राइट एरो में जाती है और ये बैक बटन में जाती है, जिससे कि हम कॉन्टैक्ट्स वगैरह कुछ ओपन कर सकते हैं। ये यहाँ पर अटैच होती है, ये नीचे साइड में अटैच होती है, ये नीचे जाती है यहाँ पर। इस तरीके से क्रॉस अटैच होती है।
तो ये इस तरीके से समझाने का उद्देश्य ये है कि आपको अच्छे तरीके से समझ आए, ताकि अगर कौन सा बटन में अगर कंटिन्यूटी नहीं आ रही है तो आपको वहाँ से वहाँ तक जंप देना आसानी से हो जाए। इसलिए इस तरीके से मैं आपको समझा रहा हूँ ताकि पूरे बटन के बारे में आपको नॉलेज मिले और बार बार आपको स्केच देखने की कोई ज़रूरत नहीं पड़े। तो इस तरीके से जो निगेटिव सिरे रहते हैं वो एक में से अटैच होते रहते हैं। आपको मैंने टोटली बता दिया है। ये जो रहता है पावर बटन का जो निगेटिव सिरा रहता है ये ग्राउंड से अटैच रहता है। अगर आपको ग्राउंड वहाँ पर नहीं मिल रहा है तो किसी भी तरह से बोर्ड में से हम ग्राउंड को जंपर दे के अटैच कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से मैंने आपको एक अच्छे तरीके से वीडियो में बनाकर आपको दिखाया है। तो I hope friends आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होंगी। तो पसंद आई हो, थोड़ी भी अगर पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करें और नीचे कमेंट सेक्शन में आपको किस प्रकार की वीडियो चाहिए, मोबाइल से रिलेटेड, नेटवर्क सेक्शन बोलो या कीपैड के बारे में बोलो, ये किस प्रकार की चाहिए आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं।